निकेतन कोचिंग सेंटर Sangrampur में एक उत्साहवर्धक दिवस के रूप में कार्यक्रम आयोजित किया गया। ये कार्यक्रम मुख्यतः उस कार्यक्रम का एक अंग है जिसमें पटना के एक बहुपरिचित शिक्षण संस्थान, जो अभी बिहार में उभरता हुआ शिक्षण संस्थान है, द मैग्नेट, उसने बिहार में बच्चों की प्रतिभा को उभारने के लिए एक प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन किया था, जिसमें उसके द्वारा ये घोषणा की गई थी कि बिहार में चयनित कुल 30 बच्चों को सुपर थर्टी कहते हुए उसे निःशुल्क शिक्षा, उसे रहने की व्यवस्था, पढ़ने की व्यवस्था, खाने पीने यानी तमाम जितने भी खर्च होते हैं उसके ऊपर उसकी व्यय की व्यवस्था होगी। तो बच्चों में एक उत्साह आया और Sangrampur में और खासकर दया निकेतन कोचिंग सेंटर के बच्चों ने उसमें अपनी रुचि दिखाई और बड़ी हर्ष के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इस कोचिंग संस्थान में पढ़ने वाले एक छात्र Sachin Kumar ने इस सुपर थर्टी में अपना स्थान ग्रहण किया और सुपर थर्टी में जितनी सुविधाएं होनी चाहिए वो सारी सुविधाएं आज उसे उपलब्ध हैं। जैसा कहा गया था आज उसके साथ वैसा ही किया जा रहा है। यहाँ तक कि लॉकडाउन के अंतर्गत भी उसे ऑनलाइन पढ़ाई जारी रखा गया, यानी एक बच्चे ने अपना जीवन इस संस्थान के माध्यम से आगे बढ़ाने का काम किया है। तो इसके लिए मैं उस मैग्नेट के डायरेक्टर महोदय को बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं और मैं बच्चों में ये उत्साह भरना चाहता हूं, कल नहीं तो आज सही, लगता है कि आने वाले समय में इस संस्थान के द्वारा फिर से एक बार उसी परीक्षा का पुनरायोजन किया जाएगा। तो मैं चाहूँगा कि इस बार भी बच्चे उसी जोरदार तैयारी के साथ उसमें अपनी कदम को रखें। और एक सचिन गया था इस साल, दो सचिन बन करके इस बार अपने संस्थान का, अपने स्कूल का, अपने इलाके का, अपने ज़िले का मान रोशन करने का काम करेंगे। तो आज बच्चों के साथ साथ इनके अभिभावकों के साथ साथ हमें भी बहुत खुशी हो रही है कि शायद ऐसे ही दो चार दस शिक्षण संस्थान हो जाएं तो बिहार में शिक्षा भी काफ़ी ऊंचाई पर जाएगी। बस धन्यवाद। सुनील कुमार सिंह, Sangrampur का रहने वाला हूं और पिछले 35 साल से शिक्षा के क्षेत्र में मैंने बिल्कुल निस्वार्थ भाव से अपना योगदान जारी रखा।